हाय एवरीवन, सबसे पहले आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को मेरी तरफ से हैप्पी छोटी दिवाली। आज संडे भी है छोटी दिवाली के साथ साथ, and Sunday is the weekend. और इस वीक एंड होने से पहले जो वीक था उसके अंदर कार वर्ल्ड में काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, तो सोचा कि आप लोगों के साथ थोड़े अपडेट्स शेयर कर दूं। All in all let us have a weekly wrap up. सबसे पहली बात, निसान वालों ने अपनी तीन गाड़ियां अनवील करी। याद है ना कौन सी, मैंने वीडियो बनाई थी यहाँ पे, अगर ना पता हो तो देख सकते हो, फिर भी नाम बता देता हूँ, एक्सट्रेल, कैशकाय और Juke. Secondly BYD Atto 3 जिसकी बुकिंग्स कमेंस हो चुकी थी, ये गाड़ी डीलरशिप्स में पहुंच चुकी है और इसकी टेस्ट ड्राइव्स भी अवेलेबल कराई जा रही हैं। अगली न्यूज़ है वॉल्वो XC40 recharge. सो ये गाड़ी रोल आउट हो चुकी है और कर्नाटका के अंदर, I am not sure कि इसकी प्रोनाउंसिएशन यही है कि नहीं, लेकिन मुझे जो समझ में आया मैं वो बोल देता हूँ, हॉस्कोटे। तो हॉस्कोटे के अंदर इसका एक असेंबली प्लांट है, वहाँ पे रोल आउट हो चुकी है और ये है वॉल्वो की पहली locally assembled premium electric SUV। ये एक अच्छी डेवलपमेंट है क्योंकि पहले जितने भी लग्जरी ब्रांड्स थे उनकी सारी गाड़ियाँ CBU आती थी, उसके बाद इन्होंने CKD start किया और अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो कि एक बिल्कुल अलग नीश है ऑल टुगेदर, ये लोग इनको भी इंडिया में लोकली असेंबल कर रहे हैं। और रही बात डिमांड की, तो वॉल्वो वालों ने इस गाड़ी के सिर्फ 150 यूनिट्स एलोकेट किए थे इस साल के लिए, 2022 के लिए, and all of them are booked. और डिलीवरीज जो हैं इस साल के एंड के अंदर शुरू हो जाएंगी। अगली डेवलपमेंट है कि रोल्स रॉयस ने अपनी प्रीमियम इलेक्ट्रिक एसयूवी, वैसे तो प्रीमियम कहना नहीं चाहिए क्योंकि रोल्स रॉयस की सारी ही गाड़ियां सुपर लग्जरी और प्रीमियम है, तो एनीवे रोल्स रॉयस की पहली EV the Rolls Royce Spectre वो अनवील करी है। ये फैंटम कूपे की स्पिरिचुअल सक्सेसर है और टिपिकल रोल्स रॉयस स्टाइलिंग मिलेगी आपको इसके अंदर, स्ट्रेच्ड हुड और fast back style rear profile. इस ईवी की रेंज होगी अप टू 520 किलोमीटर्स। काफ़ी एक्साइटिंग है, मुझे वैसे भी थोड़ा सा सुपर लग्जरी और सुपर कार्स के बारे में काफ़ी इंटरेस्ट रहता है, तो मैं सोच रहा हूँ कि इसकी एक डिटेल्ड वीडियो बना दूँ। हालांकि उस पर व्यूज़ कम आएंगे क्योंकि ज़्यादातर लोग ऐसी वीडियोस देखना पसंद नहीं करते हैं, लोग थोड़ा सा बजट फ्रेंडली वीडियोस के अंदर ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। लेकिन क्या पता कोई एक आधा व्यूअर हो हमारे ऐसा जिन्हें ऐसी गाड़ियों का शौक हो, वो देख ले। नेक्स्ट है कि मर्सिडीज़ ने अपनी EQE SUV unveil करी है, which is based on the GLE। So GLE is the IC engine power version of the SUV and EQE उसी का इलेक्ट्रिक वर्जन है और ये मर्सिडीज बेंज लाइनअप के अंदर आठवीं इलेक्ट्रिक व्हीकल है। इसकी ग्लोबल डिलीवरीज 2023 में स्टार्ट हो जाएंगी एंड होपफुली इंडिया के अंदर भी ये 2023 के एंड से पहले आ जाएगी। वैसे एक बात है कि मर्सिडीज बेंज जो है वो इंडियन मार्केट को काफ़ी सीरियसली ले रही है। जो भी इनका इंटरनेशनल लाइनअप के अंदर मॉडल होता है उसको ये फटाफट इंडिया में 2-3 महीने में ले आते हैं। अदरवाइज पहले क्या होता था कि ये लोग लेटेस्ट जनरेशन बाहर रिलीज करते थे और इंडिया के अंदर एक जनरेशन पुरानी गाड़ी बिकती थी, जैसा कि आपने पहले सी क्लास में और ई क्लास के अंदर भी देखा होगा, but that is changing. Next update ये है कि आप लोगों को टोयोटा इनोवा हाई क्रॉस के बारे में तो आइडिया होगा ही। सो मारुति और टोयोटा का टाइप यहाँ पे भी कैरी फॉरवर्ड होता हुआ नजर आएगा आपको। And Maruti derived Hycross MPV के काफ़ी सारे स्पाई शॉट्स निकल के आ रहे हैं that car is going extensive testing. उम्मीद है कि मारुति इस कार को अगले साल लॉन्च करेगा। वैसे जितना टाइम इन्होंने ग्रैंड विटारा में लगाया था, इस कार के अंदर भी पता नहीं कितना टाइम लगाएंगे ये लोग। एक और अपडेट मारुति की तरफ से ये है कि इनकी 5 डोर जिमनी भी टेस्ट करती हुई काफ़ी बार स्पॉट हो चुकी है। इसके स्पाई शॉट्स भी अवेलेबल हैं। ये महिंद्रा थार की कंपटीटर है और थार की तरह ही ये एक ऑफ रोड लाइफस्टाइल व्हीकल होने वाली है। एक बात है कि even though Thar is such a hugely popular demanded vehicle, लेकिन क्योंकि वो एक 3 डोर एसयूवी है इसलिए कुछ कस्टमर्स होंगे जो उस कार को थोड़ा सा अवॉइड कर देते हैं। अगर जिमनी का 5 डोर वर्जन थार के 5 डोर वर्जन से पहले रिलीज हो जाता है तो मारुति वालों को एक काफ़ी अच्छी एज मिल सकती है, क्योंकि I think off road capability के अंदर ये भी टक्कर की है। बाकी इसकी भी कंपैरिजन वीडियो मैं प्लान कर रहा हूँ कि कभी बनाऊंगा। नेक्स्ट अपडेट है Hyundai की तरफ से कि Hyundai Verna 2023 was also spied testing near its Chennai plant. Hyundai Verna के अंदर मैं ऑलरेडी एक शॉर्ट्स बना चुका हूँ जिसमें मैंने थोड़े बहुत अपडेट्स शेयर करे थे। फिलहाल इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल्स अवेलेबल नहीं है, जैसी होंगे I will definitely update you. Next update is from Force. Force की जो गुरखा 5 डोर एसयूवी है उसके भी शॉर्ट्स आने शुरू हो चुके हैं क्योंकि ये डीलरशिप पे अवेलेबल है। इसके स्पाई शॉर्ट्स नहीं बल्कि पूरी कार के शॉर्ट्स अवेलेबल हैं। ये कुछ ही टाइम में लॉन्च होने वाली है। इंजन एंड ट्रांसमिशन इसका सेम रहेगा एंड एक्सपेक्टेड ये है कि ये 16 लाख से ऊपर में स्टार्ट होएगी। So basically Jimny versus Thar versus Force Gurkha, 15 lakh से 20 लाख के अंदर ऑफ रोड लाइफस्टाइल व्हीकल्स के अंदर इंडियन कस्टमर्स के पास काफ़ी वैरायटी है। नेक्स्ट एंड फाइनल अपडेट है स्कोडा की तरफ से। skoda kushaq, जिसका कि recently 5 star rating crash test निकल के आया था as per updated G N CAP protocols. इसका मैं डिटेल ब्रेकअप अलग से शेयर करूंगा। एनीवे, kushaq का इन्होंने फ़र्स्ट एनिवर्सरी एडिशन लॉन्च किया है। एक्चुअली ये कार लास्ट ईयर जुलाई के अंदर लॉन्च हुई थी एंड जुलाई इस साल इसको एक साल हुआ है, बट समहाउ स्कोडा वालों को रियलाइज करने में 3 महीने लग गए और उन्होंने अब फाइनली अक्टूबर में इसका फ़र्स्ट एनिवर्सरी एडिशन निकाला है। kushaq का first anniversary edition is not too different from first anniversary edition of Taigun. Same price hike है और सेम फीचर्स हैं। एक बार दोबारा रिवीजन करा देता हूँ जस्ट इन केस आपने वो वीडियो बहुत पहले देखी और आप भूल गए हो कि उसमें क्या था। सो, सबसे पहले डिस्टिंग्विश करने के लिए कि एनिवर्सरी एडिशन है, सी पिलर के ऊपर आपको एनिवर्सरी एडिशन का डेकॉल नजर आएगा, door edge guards, body side cladding के ऊपर एक क्रोम स्ट्रिप मिलेगी और अंदर स्टीयरिंग व्हील के ऊपर आपको एनिवर्सरी एडिशन का इंसर्ट मिलेगा। इसके अलावा आपको कुछ डीलर लेवल पे एक्सेसरीज मिलेंगी which includes chrome inserts on the front grille, door sunshades, cushion and neck pillows, three D rubber mat, mud flaps, rear windows के लिए सनब्लाइंड्स, कार बॉडी कवर और की फॉब कवर। इसके अलावा kushaq के अंदर अगर आपको याद हो तो पहले 10 इंच का टच स्क्रीन आता था, लेकिन उसके बाद चिप शॉर्टेज की वजह से 10 इंच की स्क्रीन को रिप्लेस करके 8 इंच का कर दिया गया। तो इस एनिवर्सरी एडिशन के अंदर the same old 10 inch touch screen makes a comeback. And similarly music system के अंदर भी पहले 6 स्पीकर प्लस सब वूफर एम्पलीफायर आते थे, बाद में सब वूफर एम्पलीफायर हटा दिया और सिर्फ 6 स्पीकर यानी कि 4 स्पीकर और 2 ट्वीटर वो रह गए थे, लेकिन अब वो सब वूफर और एम्पलीफायर दोबारा वापस आ रहे हैं। लेकिन एक चीज़ भी नोट करने लायक है कि जहां पुरानी kushaq के अंदर एनालॉग डायल्स आया करते थे for the driver information display, जिसे कि बाद में रिप्लेस करके वर्चुअल कॉकपिट या फिर ड्राइवर्स डिजिटल इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कर दिया गया था, वो भी वापस आ रहा है। सो बेसिकली सारे वेरिएंट्स के अंदर डिस्प्ले ड्राइवर का डिजिटल है, लेकिन एनिवर्सरी के अंदर सेम वही एनालॉग डायल्स हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि जो पुराना वर्जन था kushaq का, जिसमें कि कुछ मॉडल्स शायद अनसोल्ड रह गए हों, उसी में थोड़ी बहुत एक्सेसरीज चिपका चिपकू के नाम नूम चेंज करके पॉलिश वॉलिश मार के एनिवर्सरी एडिशन बना के बेचा जा रहा है। एंड गेस व्हाट, इन सारी चीज़ों के लिए Skoda is charging thirty thousand extra. और ये आता है top of the line style variant पे, चाहे वन लीटर इंजन वाला वेरिएंट हो या वन पॉइंट फाइव लीटर वाला, for both the manual and the automatic. इसका प्राइस ब्रेकअप मैं एक बार बता देता हूँ कि वन लीटर मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर आपको ये पड़ेगी 15.59 लैक्स की, वन लीटर ऑटोमेटिक के अंदर आपको पड़ेगी 17.29 की, 1.5 लीटर मैनुअल फॉर 17.49 एंड 1.5 लीटर ऑटोमेटिक फॉर 19.09। और क्योंकि ये स्टाइल वेरिएंट में ही आती है तो स्टाइल वाले सारे फीचर्स जैसे कि छः airbag, T P M S, rain sensing wipers, wireless charger, 17 inch के अलॉय व्हील्स, ये सब कुछ तो मिलेगा ही। But do you really think कि पुरानी kushaq को ला के उसमें छोटी मोटी एक्सेसरीज डाल के फिर तीस हज़ार रुपये प्राइस बढ़ा के बेचना, is it justified, is it value for money? अपना ओपिनियन COMMENT बॉक्स में ज़रूर बताना। एंड आप लोगों में से कुछ लोग मुझे कहते हो कि थोड़े से रियल लाइफ का रिव्यूज़ और करो, तो मैंने कोशिश करी थी, मैं स्कोडा के शोरूम के अंदर भी गया था, बट उन्होंने वीडियो रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं करी, इसलिए थोड़ा रियल कार के साथ रिव्यूज़ करने डिफिकल्ट हो जाते हैं। एंड आसपास सर्कल के अंदर भी अभी फ़िलहाल कोई है नहीं जिसके पास kushaq हो। बट नेवरदलेस अगर आप लोगों में से किसी के पास कोई कार हो, नई या पुरानी हो, या कोई एक्सपीरियंस SHARE करना हो, या कोई ऐसी बात हो जो आप यूट्यूब पे वीडियो पे लाना चाहते हो और आप कंफर्टेबल हो इस चीज़ के अंदर कि मैं आपकी कार का रिव्यू करूं, तो आप लोग मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो and we can definitely get in touch. Thank you so much, bye.